Hello friends, welcome to Constancemind। मैं हूं दीपक। आप सभी को बहुत दिन से इंतजार था कि इग्नू का PhD का एप्लीकेशन कब स्टार्ट होगा। तो इग्नू का PhD का एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। 330 सब सीट यहाँ पर अवेलेबल है और लगभग ये 30 से प्लस सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। और इसमें जो एप्लीकेशन की ये नोटिस अपडेट हुई है वो 13 दिसंबर को अपडेट हुई है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 31 दिसंबर 2023 है। एंट्रेंस एग्जाम होगा और इंटरव्यू होगा और इसमें नेट या जेआरएफ वाले या कोई अदर फेलोशिप वाले या ओनली नेट वाले, ये सारे लोग डायरेक्ट इंटरव्यू में जाएंगे, एग्जाम कैटेगरी में रहेंगे। तो यहाँ पर ओनली पीजी वाले भी आवेदन कर सकते हैं, उनका एंट्रेंस एग्जाम प्लस इंटरव्यू होगा। बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आपसे डिस्कस करेंगे ब्रीफली। तो ये न्यू एप्लीकेशन है वो भी एक Central University से, इग्नू देश की जानी मानी एक Central University है जो कि दिल्ली में है। आपको सारी डिटेल्स इसके बारे में बताते हैं। चैनल पर अगर आप नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सबसे पहले सारी अपडेट्स मिलती रहती हैं। और दोस्तों, जब आप एंट्रेंस एग्जाम इग्नू का देने जा ही रहे हैं, एप्लीकेशन आ ही गया है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बारे में भी बात कर लेते हैं। PhD Entrance एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हमारे पास अवेलेबल हैं। लगभग सभी विषय का Research Methodology के साथ पीडीएफ फॉर्मेट में पीवाईक्यू 1000 से भी ज़्यादा आंसर शीट के साथ अवेलेबल है, जिसे आप दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक से आप जाके ये डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कीजिएगा, आपको वहाँ पर हमारा व्हाट्सएप नंबर भी मिलेगा स्टोर पर। आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पेपर आपको हर एक एग्जाम में PhD के काम आते हैं, इग्नू के एग्जाम में भी ये जरूर काम आएंगे। तो ये हम आ चुके हैं Indira Gandhi National Open University IGNOU के ऑफिशियल पोर्टल पे। यहाँ पर आप आएंगे एडमिशन अनाउंसमेंट में, तो जब आप अनाउंसमेंट में क्लिक करेंगे तो ये आपको एडवर्टाइजमेंट दिखेगा। ये एडवर्टाइजमेंट है, ये पोर्टल का लिंक है और ये कॉमन प्रॉस्पेक्टस है, ठीक है। ये 13 दिसंबर को अपडेट हुआ है। तो हम आपको इसका जो पोर्टल है वो भी दिखाएंगे और एडवर्टाइजमेंट तथा प्रॉस्पेक्टस भी दिखाते हैं। तो सबसे पहले पोर्टल पर आप चलेंगे, इस पर आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आप पोर्टल पर पहुँच जाएंगे। ये है IGNOU PhD जुलाई 2023 समर्थ E D U dot in. ये जो एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन आया है इसका जुलाई दो हज़ार, इसका जनवरी 2024 है। जो सेशन स्टार्ट हो रहा है वो जनवरी 2024 से इसका सेशन स्टार्ट होगा। ये एप्लीकेशन आया है जुलाई 2023 में, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन भी है, इसे भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन फ़ी है वो 1000 रुपये है PhD प्रोग्राम के लिए, ठीक है। तो इसकी सारी डिटेल्स प्रॉस्पेक्टस में ही देखेंगे, या आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आवेदन कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन कहाँ से मिलेगा, तो ये आप देखेंगे तो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का बटन मिलेगा, यहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। तो इग्नू का ये कॉमन नोटिफिकेशन जो है ये आप देख सकते हैं। साथ में ये 3 एप्लीकेशन स्टार्ट हुए हैं, बैचलर ऑफ एजुकेशन के, बीएड का और पोस्ट बेसिक यानी बीएससी नर्सिंग का, साथ में PhD का। तो ये जो PhD का है इसकी डिटेल्स भी यदि इसी में है। साथ में इसमें जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं उनकी स्टार्टिंग 12 दिसंबर से हुई है, जो कि 13 से मान के चल रहे हैं आप, और 31 दिसंबर लास्ट डेट है। इसके एंट्रेंस टेस्ट जो होंगे वो 7 जनवरी 2024 को होगा, ठीक है। तो बाकी सारी डिटेल्स के लिए प्रॉस्पेक्टस देखेंगे।
ये इसका PhD का सेपरेट नोटिफिकेशन एडमिशन अनाउंसमेंट का यहाँ पर एलिजिबिलिटी बताया गया है कि जो भी कैंडिडेट्स अपना दो ईयर का मास्टर या फिर फोर ईयर का बैचलर कंप्लीट किया है, अगर दो ईयर का मास्टर है तो फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना चाहिए, अगर फोर ईयर का बैचलर है तो six seventy five percent marks होना चाहिए और पाँच परसेंट की छूट दोनों में मिलेगा किसको, जो candidates S C, S T, O B C, P W D category या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हो पाँच परसेंट की छूट मिल रही है। और ये तो एलिजिबिलिटी हो गई। उसके बाद एडमिशन का क्राइटेरिया, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि कैटेगरी ए है और कैटेगरी बी है, ठीक है। कैटेगरी ए में वो कैंडिडेट्स हैं जो किसी प्रकार की फेलोशिप या स्कॉलरशिप होल्ड कर रहे हैं, जैसे U G C NET, U G C C S I R NET, GATE, C E D and similar national level test as per validity specified by the regularly bodies regulatory bodies shall be exempted from entrance test and their selection will be based on interview. These candidates shall be considered as category A, ठीक है। इनको भी अप्लाई ऑनलाइन करना है and have to upload their valid fellowship award letter from the concern implementing awarding agencies on the application portal, ठीक है। तो ये कैटेगरी ए का हो गया। All other candidate except category A, category A के बाद जितने भी कैंडिडेट बचते हैं ये सारे कैंडिडेट्स को एंट्रेंस टेस्ट अपीयर करना होगा और ये कैटेगरी बी में आएंगे, ठीक है। Admission to this program is merit based. The entrance test shall carry a weightage of seventy percent and thirty percent weightage shall be given to interview. तो सेवेंटी परसेंट का वेटेज आपका एंट्रेंस टेस्ट का है, तो अगर आप अच्छा स्कोर करेंगे तो आपका मेरिट अच्छा बनेगा, ठीक है। फाइनल मेरिट जो बनेगी, अगर आप सेवेंटी परसेंट में वेटेज में अच्छा स्कोर कर लेंगे तो मेरिट आपकी अच्छी बन जाएगी। अब यहाँ पर रिजर्वेशन एंड रिलैक्सेशन भी S C, S T, O B C, P W D, E W S को पाँच परसेंट का मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन के बारे में फिर बताया गया है कि बारह दिसंबर से स्टार्ट है। एग्जामिनेशन फ़ी एक हज़ार should be remitted through payment gateway using credit card, debit card, online banking वगैरह वगैरह। अब यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन ब्रोश्योर बारह दिसंबर को आया, लास्ट डेट इकतीस दिसंबर, एग्जामिनेशन डेट सात जनवरी दो हज़ार चौबीस, duration of exam three hours, ठीक है। ये जो आपका एग्ज़ाम होगा एंट्रेंस एग्ज़ाम, इसके लिए सेंटर्स अलॉट होते हैं और एग्जामिनेशन सेंटर पर ही आपका ये एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और सेंटर्स आपके सभी सिटी में लगभग लगभग अलॉट होते हैं। ये इसका इन्फॉर्मेशन ब्रोश्योर भी है, इसे भी देख लीजिए। इसमें जो कुछ हमने बताया वो सेम बातें आपको यहाँ पर मिलेंगी, साथ में सीटों की डिटेल्स दी गई हैं, तो सीटों की डिटेल्स हम देख लेते हैं। यहाँ पर जो मेरिट बेस्ड एडमिशन है उसके बारे में देखेंगे तो जो कैटेगरी ए के कैंडिडेट्स हैं इनका जो सौ परसेंट वेटेज रहेगा वो इंटरव्यू पर ही रहेगा। कैटेगरी बी के जो कैंडिडेट्स हैं द एंट्रेंस टेस्ट, इनका seventy percent weightage entrance test का, तीस परसेंट वेटेज जो है इंटरव्यू का, ठीक। एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए पचास परसेंट मार्क्स आपको लाना होगा। अगर आप S C, S T, O B C, P W D, W S के हैं तो पैंतालीस परसेंट मार्क्स लाना होगा। स्टेज टू इंटरव्यू रहेगा। स्टेज टू इंटरव्यू जो होगा इसमें कैटेगरी ए, कैटेगरी बी दोनों लोग आएंगे। और इंटरव्यू के बारे में बताया गया, the interview shall have three components comprising research methodology forty percent and subject domain forty percent, communication skills का बीस परसेंट। तो तीन जो यहाँ पर कंपोनेंट्स हैं इस पर आपको फोकस करना है इंटरव्यू के लिए।
यहाँ पर जब आप एप्लीकेशन करेंगे तो आपको फोर एग्जामिनेशन सिटी चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा, जो कि आप चूज़ कर सकते हैं और उसी अकॉर्डिंग आपके प्रेफरेंस पर ही आपको एग्जामिनेशन सेंटर अलॉट हो गया। ठीक, सेंटर की लिस्ट आपको बाद में पता चल जाएगी। आप सीटों की डिटेल्स देखते हैं। ठीक, यहाँ पर सीटों की डिटेल्स में सब सब्जेक्ट, सीट और नेम ऑफ प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर्स का कॉन्टैक्ट डिटेल्स और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। ठीक, अब यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस में टोटल सात सीट है और ये कैटेगरी वाइज डिवाइड है, इसे आप देख लीजिए। सोशियोलॉजी में कुल सत्रह seat, journalism and mass communication में आठ सीट टोटल। ठीक है, एलिजिबिलिटी भी देखेंगे कि किस डिसिप्लिन में आपने पीजी किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। फाइन आर्ट्स की अगर हम बात करें तो इसमें छः सीट, कॉमर्स में पाँच सीट, फिर मैनेजमेंट आता है इसमें टोटल ट्वेंटी वन सीट है, और फिर आपका एजुकेशन है इसमें आपका तेईस सीट है टोटल, डिस्टेंस एजुकेशन अठारह सीट टोटल, वुमेन्स स्टडीज़ में फोर, फिर आपका इन्वायरमेंट साइंस है जिसमें कि पंद्रह सीट है। ठीक है, अब जैसे कि इन्वायरमेंट साइंस का यहाँ पर डिसिप्लिन दिया है, सीट दिया है, एलिजिबिलिटी देखेंगे तो आपका मास्टर डिग्री इन साइंस है या इंजीनियरिंग है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ये नहीं दिया गया है कि आपका ये स्पेसिफिक साइंस प्रोग्राम होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर सिर्फ साइंस और इंजीनियरिंग लिखा गया है तो आप अगर इससे हैं तो कर सकते हैं। डेवलपमेंट स्टडीज़ की total eleven seat, tourism and hospitality service का दस सीट टोटल, फिर है कंप्यूटर साइंस इसमें सत्रह seat, vocational education and training में ग्यारह सीट टोटल, फिर इसी तरह हिंदी में तेरह सीट हैं टोटल, और इंग्लिश में सोलह सीट, उर्दू में चार सीट, संस्कृत में ग्यारह सीट। और इन सभी सब्जेक्ट्स का लगभग हमारे पास Research Methodology और सब्जेक्ट दोनों का एमसीक्यू मोड में पीवाईक्यू अवेलेबल है। ये पीवाईक्यू आप ले सकते हैं, लिंक इसका जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जितने भी पीवाईक्यू हैं आपके इस एग्जाम में काफ़ी मदद करेंगे, क्योंकि एमसीक्यू मोड में ये भी एग्जाम आपका होगा। ठीक, चाइल्ड डेवलपमेंट की सत्रह सीट, न्यूट्रिशन न्यूट्रिशनल साइंस की छः सीट हैं, होम साइंस में आठ हैं, रूरल डेवलपमेंट छः, बायोकेमिस्ट्री में सेवन, फिर लाइफ साइंस में पंद्रह सीट हैं, और यहाँ पर फिर स्टैटिस्टिक्स, मैथमेटिक्स की छः, स्टैटिस्टिक्स की तेरह, जियोलॉजी में दस, जियोग्राफी में दस सीट, टू ट्रांसलेशन स्टडीज़ की आठ, सोशल वर्क में चौदह। तो इस तरह से कुल तीस सब्जेक्ट्स में यहाँ पर सीटें दी गई हैं। और ये जो तीस सब्जेक्ट्स हैं, कुल तीस सब्जेक्ट्स में कितनी सीट हैं, तो ये हैं कुल तीन सौ सैंतीस सीट। ठीक है, यानी कि थ्री थर्टी प्लस सीट हैं और इसमें आप आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर सिलेबस ऑफ एंट्रेंस टेस्ट, तो पार्ट ए होगा जो कि सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन ही रहेगा लगभग, लेकिन अलग अलग यहाँ पर सिलेबस दिया गया है। पार्ट ए होगा Research Methodology, part B subject specific होगा और सभी सब्जेक्ट का अलग अलग सिलेबस दिया गया है, तो आप इसे ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो सिलेबस को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी, सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। एग्जाम पैटर्न हम आप, आपको बाद में वीडियो बना के डिस्कस कर देंगे। अभी एप्लीकेशन की डिटेल्स है, इसे आप देख लीजिए। Indira Gandhi national open university में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो यहाँ पर यूजीसी की जो नॉन नेट फेलोशिप होती है वो भी मिलेगी। ठीक है, यानी कि अगर आप यहाँ पर एडमिशन लेते हैं, आप कोई भी अदर फेलोशिप होल्ड नहीं कर रहे हैं तो भी आपको यहाँ पर फेलोशिप मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर ओनली नेट वाले हैं तो भी वो डायरेक्ट मोड में जा सकते हैं। ठीक, और चेक भी कर लीजिएगा एक बार आप, अगर हम कोई वो थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे तो, तो आप चेक कर लीजिएगा। वैसे एंट्रेंस टेस्ट है तो सभी लोग अप्लाई कर ही सकते हैं।
यहाँ पर आपकी जो जेआरएफ की फेलोशिप है वो सब तो मिलेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए ये जेआरएफ की फेलोशिप आपके पास नहीं है तो आप अगर यहाँ पर एडमिशन लेते हैं या कोई अदर फेलोशिप नहीं है तो भी आपको यहाँ पर नॉन नेट फेलोशिप मिल जाएगी। जो नॉन नेट फेलोशिप होती है वो आठ से दस हज़ार आर्ट्स के सब्जेक्ट्स में या सोशल साइंस के सब्जेक्ट में मिलती है और दस से लेकर बारह हज़ार रुपये साइंस या इंजीनियरिंग में मिलती है। ठीक है, तो ये आप समझ लीजिएगा। यहाँ पर आप आवेदन कीजिए। वैसे यहाँ से भी प्रॉस्पेक्टस डाउनलोड कर सकते हो मेन वेबसाइट से, पब्लिक नोटिस, प्रॉस्पेक्टस ये सब है। यहाँ पर प्रोग्राम शेड्यूल भी है। न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करेंगे तो आगे यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिखेगा। फिर आपको यहाँ पर अपना full name, date of birth, applicant email, password बनाना है, री-इंटर करना है, मोबाइल नंबर, फिर आप रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद फिर आपको लॉगिन करना होगा। आपको ओटीपी मिलेगा, ओटीपी डाल के फिर आप बाद में लॉगिन करेंगे, तब आगे फॉर्म भरेंगे। एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। तो thank you so much for watching. ये सारी डिटेल्स थी, उम्मीद है हमने आपको सारी डिटेल्स बता दी होगी। सिर्फ यहाँ पर बचता है क्या, एग्ज़ाम पैटर्न। तो एग्ज़ाम पैटर्न और एग्ज़ाम से जुड़ी जानकारी आपको बाद में एक वीडियो में मिल जाएगी। तो पेपर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।